नमस्कार दोस्तों, welcome to study 24। BPSC शिक्षक भर्ती टीआरई 2 में फिर से एक बदलाव किया गया है। तो बीपीएससी में हमेशा रेगुलरली चेंज की जा रही है, तो एक नया नोटिफिकेशन जारी की गई है, देख सकते हैं आज के डेट में ही जारी की गई है, पच्चीस से ग्यारह दो हज़ार तेईस। एग्जामिनेशन प्रोग्राम में चेंजिंग की गई है, रिवाइज की गई है, यानी प्रोग्राम सब जो है दोबारा से जारी किया गया है। पहले तो एक आपका पहले भी जारी किया गया था, उसको बदल के अब देखिए नया जारी कर दिया गया आज के डेट में। तो चलिए देखते हैं क्या दिया गया है। तो इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लेते हैं, देखते हैं क्या-क्या चेंजिंग की गई है। तो पहले आप देखेंगे यहाँ पे क्या-क्या चेंजिंग किया गया है। तो इस नोटिफिकेशन के अनुसार अगर हम लोग देखें तो विज्ञापन संख्या सत्ताईस दो हज़ार तेईस में कहा गया कि संशोधित परीक्षा कार्यक्रम, समयावधि और विषय। तो प्रतियोगिता परीक्षा दिनांक सात बारह दो हज़ार तेईस को दो पालियों में तथा दिनांक आठ बारह दो हज़ार तेईस से दिनांक पंद्रह बारह दो हज़ार तेईस तक एकल पाली यानी एक शिफ्ट में निम्नांकित संशोधित कार्यक्रम के अनुसार परीक्षा केंद्रों पर आयोजित की जाएगी। अर्थात आप देखेंगे कि तो पहले जो था सात तारीख को भी एक ही शिफ्ट में परीक्षा थी, लेकिन अब इसे बदल के जो है दो शिफ्ट किया गया है। बाकी जो आठ से पंद्रह तक है, जो कि आप पहले वाले नोटिफिकेशन में देखते हैं, तो पहले वाले देखिए, पहले वाले में जो था कि सात तारीख को एक ही पर एक ही डेट एक ही शिफ्ट में परीक्षा थी, इसी में चेंजिंग की गई है। और एक देखिए सोलह तारीख को थी, तो ये सोलह तारीख वाला को हटाकर आप यहाँ पे देखेंगे तो फर्स्ट शिफ्ट में कर दिया गया है। नए वाले में देखिए नोटिफिकेशन में, तो देखिए जो सोलह तारीख को परीक्षा होनी थी प्रधानाध्यापक के, उसको फर्स्ट शिफ्ट में सात तारीख को डाल दिया गया है, और जो फर्स्ट शिफ्ट में पहले था सात तारीख को, उसे सेकंड शिफ्ट में कर दिया गया है। तो यही बड़ा चेंजिंग किया गया है, तो और ज़्यादा कुछ बड़ा चेंजिंग नहीं किया गया है। बाकी आप देखेंगे तो आठ तारीख से रेगुलरली परीक्षा आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। हिंदी, अंग्रेजी, विज्ञान, गणित, सामाजिक विज्ञान, संस्कृत, उर्दू, अरबी, फारसी, बांग्ला, ललित कला, नृत्य, शारीरिक शिक्षा, मैथिली, संगीत एवं कंप्यूटर, जो कि शिक्षा विभाग का क्लास नाइन से टेन और बीसी बीसी कल्याण विभाग का नाइन से टेन और संगीत कला विषय को छोड़कर, ठीक है, और एस सी एस टी कल्याण विभाग का छः से दस क्लास का टीचर जो होंगे वो उनके लिए आठ आठ बारह दो हज़ार तेईस को आयोजित की जाएगी, जो कि पहले जैसे था वैसे ही किया गया है। अब वहीं देखें नौ तारीख को, तो जो सेम टू सेम वही है, सिक्स टू एट वालों के लिए शिक्षा विभाग का जो दिया गया है सिक्स टू एट में बहाली, वो उसके लिए सामाजिक विज्ञान, गणित और विज्ञान तीन सब्जेक्ट की परीक्षा ली जाएगी, जो कि आप देख पा रहे होंगे। और इसके अलावा विषय जिनका हिंदी एवं अंग्रेजी है वो भी होगा, ठीक है। और पिछड़ा वर्ग एवं अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग का जो सिक्स टू एट है उसका भी परीक्षा जो है नौ तारीख को ही एक साथ ले लिया जाएगा। तो इसी प्रकार से बदलाव की गई है। और दस बारह दो हज़ार तेईस को विषय अंग्रेजी, हिंदी, संस्कृत, उर्दू शिक्षा विभाग वर्ग छः से आठ, यहाँ पे था गणित, विज्ञान और सामाजिक विज्ञान। अब नीचे जो है दस तारीख को अंग्रेजी, हिंदी, संस्कृत और उर्दू के लिए छः से आठ का यहाँ पे लिया जाएगा दस बारह दो हज़ार तेईस को। वहीं चौदह बारह दो हज़ार तेईस को देखें तो एक से पाँच के टोटल जितने भी सब्जेक्ट थे, यानी तीन ही सब्जेक्ट तो थे ही, सामान्य और उर्दू और बांग्ला, तो ये तीनों के लिए यहाँ पे आयोजित की जाएगी चौदह बारह दो हज़ार तेईस को शिक्षा विभाग और एस सी एस टी कल्याण विभाग वाला दोनों का चौदह तारीख को आयोजित किया जाएगा। और अंत में देखें तो पंद्रह तारीख को जो है देख सकते हैं क्लास इलेवन टू ट्वेल्व के सभी सब्जेक्ट का परीक्षा लिया जाएगा, शिक्षा विभाग हो चाहे बी सी बी सी हो चाहे S C S T school वाला हो, तो सभी का इलेवन ट्वेल्व का सभी सब्जेक्ट का पंद्रह बारह दो हज़ार तेईस को लिया जाएगा। और जो सोलह तारीख को होनी थी पहले के अकॉर्डिंग देखे, देखिए यहाँ पे सोलह तारीख को जो था इसको हटाकर फर्स्ट शिफ्ट में यहाँ पे सात तारीख को ऐड कर दिया गया है। तो यही था चेंजिंग। उम्मीद करता हूँ जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी होगी। और भी बहुत सारी जानकारियाँ जो है आपको रोजगार बिहार डॉट कॉम पर रेगुलर अपडेट किया जाता है। जैसा कि अगर आप इसके बारे में भी देखें तो यहाँ पे परीक्षा कैलेंडर को अपडेट कर दिया गया है, आप देख सकते हैं यहाँ पे बिल्कुल सरल लैंग्वेज में बताया जाता है, तो आप आकर यहाँ पे चेक कर सकते हैं। देख सकते हैं फर्स्ट शिफ्ट, सेकंड शिफ्ट और उसके बाद जो है आठ तारीख से टोटल वन शिफ्ट में लिया जाएगा। तो इस पर भी आकर रेगुलरली आप चेक करते रहेंगे। यहाँ पे आपको सिलेबस वगैरह सब कुछ उपलब्ध है और पूरी डिटेल वैकेंसी से जुड़ी पूरी डिटेल, जो भी आपके मन में सवाल है वैकेंसी से जुड़ा हुआ, तो सारे के सारे सवालों का जवाब आपको इस रोजगार बिहार डॉट कॉम पे देखने को मिल जाएगा, तो आकर चेक कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ जानकारी अच्छी लगी होगी। और इसके अलावा देखिए ओ एम आर सैंपल भी जारी की गई है। अगर आप लोग ध्यान से देखेंगे तो ओ एम आर सैंपल भी जारी किया गया है कि परीक्षा में कैसा ओ एम आर आएगा। क्लास वाइज देखिए यहाँ पे देखेंगे तो भाषा है, फिर भाषा सामान्य अध्ययन है, तो ये अलग। सिक्स टू एट की बात करें तो देखिए सिक्स टू एट का जो ओ एम आर है वो इस टाइप का होगा। आप नीचे आएंगे तो देखिए यहाँ पे सबसे नीचे आते हैं, यहाँ पे देखिए तीसरे नंबर पे आपको देखने को मिल जाएगा। ये जो है आपका सिक्स टू एट के लिए है। भाषा एक में आपका देखिए एक से तीस तक आपका हिंदी और अंग्रेजी से प्रश्न होंगे, ठीक है। और यहाँ पे देखेंगे तो सामान्य अध्ययन है, सामान्य अध्ययन में आपका कुछ भी पूछा जा सकता है, जीके भी है, मैथमेटिक्स भी है, करंट अफेयर्स भी है, तो कुछ भी इसमें सामान्य अध्ययन में आपसे पूछे जा सकते हैं। और इसके अलावा नेक्स्ट में देखेंगे तो जो आपका सब्जेक्ट है सामाजिक विज्ञान या जो भी है वो आपसे पूछा जाएगा, ठीक है। इसके अलावा देखिए यहाँ पे विषय आपका जो भी विषय है, देखिए यहाँ पे यहाँ पे सामाजिक विज्ञान था, तो यहाँ पे आगे बढ़ते हैं तो देखिए यहाँ पे आपको सब्जेक्ट देखने को मिलेगा। देखिए सामान्य अध्ययन है, उसके बाद यहाँ पे विषय है, तो जो आपका सब्जेक्ट है उस सब्जेक्ट से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो इस टाइप के ओ एम आर दिए गए हैं, आकर चेक कर सकते हैं। रोजगार बिहार डॉट कॉम पे सब कुछ उपलब्ध है और पल पल की जानकारियाँ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। तो मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।